प्रियंका चोप्रा की मैनेजर ने किया बॉलिवुड को लेकर खुलासा कहा कि प्रियंका के खिलाफ थे इंडस्ट्री वाले उन्हें कई लोगों ने किया था वॉन कि प्रियंका के पीछे वक्त बरबाद ना करे आखिर क्या है मामला आई ये जानते है प्रियंका चोप्रा आज्यस मुकाम पर है वहाँ पहुचने के लिए उन्होंने जो स्ट्रगल किया है उसकी तारीफ करना बनता ही है और अब उनके शुरुवांती दिनों को लेकर उनके मैनेजर ने किया है शौकिंग खुलासा प्रियंका चोप्रा की मैनेजर अंजुला आचार्या की माने तो बॉलिवुड के कई दिगज आक्ट्रस को लेकर नेगेटिव थे और कहते थे कि वो उन पर समय बरबाद कर रही है जी हाँ सही सुना आपने अंजुला आचार्या हॉलिवुड में प्रियंका के प्रोजेक्स देख रही है एक इंटर्व्यू में उन्होंने न्यू यॉक में एक दोस के घर डिनर के दौरान घटी घटना के बारे में खुलासा किया अंजुला ने फोप से बातचीत में कहा मुझे याद है कि जब मैंने प्रियंका को पहली बार साइन किया था तब कई लोग थे खासकर भारत से जो उन्हें लेकर नेगिटिव थे मैं दोस मनीश गोयल के घर हिंदी फिल्म इंडस्ट्री के कुछ दिगजों के साथ डिनर कर रही थी वो उनके बारे में नेगिटिव थे कह रहे थे कि वो कभी काम नहीं करने वाली मुझे नहीं पता कि तुम अपना समय बरबात क्यों कर रही हो वगेरा वगेरा अंजुला के मताबिक लोगों की बाते सुनकर उन्हें बहुत दुख हुआ था लेकिन उन्हें प्रियंका की नजरों में स्पार्क दिखा था वो कहती है मुझे याद है कि उस वक्त मैं खुद को बेहद आहत महसूस कर रही थी मेरे मन में खयाल आया कि मैं समय बरबात कर रही हूँ लेकिन ऐसे वक्त में ही आत्म विश्वास अंदर आता है ये एक क्रेजी ड्रीम की तरह लग रहा था ऐसा जैसे कि किसी को भारत से हॉलिबुड लाना है लेकिन जब मैंने प्रियंका की आखों में देखा तो यकीन हुआ उन्हें नकारा नहीं जा सकता था वो बाधाओ को तोडने वाली थी वेल प्रियंका ने इन सब नेगिटिविटी का सामना किया और आज वो एक अनबीटिबल स्टार बन गई है बता दे कि खुद प्रियंका ने ये कहा था कि उनके साथ इंडस्ट्री में अपमान जनक विवहार किया गया था लेकिन उन्होंने चुपी साधली थी क्योंकि उन्हें सिस्टम के अंदर ही काम करना था अब ऐसे में प्रियंका के मैनेजर की ओर से आई इस स्टेटमेंट से सोशल मीडिया यूजर्स और हैरान है आपका क्या कहना है उनके इन स्टेटमेंट्स के बारे में हमें कॉमेंस कर बताना ना भूले हूँ आपका के अवाद रूभा लगां उन्सक्राइब को बोलीवडनाव और फेस्बोक, इंस्तारम और यूटुब